तब एप्रेमी पुरुषों ने गिदोन से कहा तूने हमारे साथ ऐसा बरताओ क्यों किया है कि जब तू मिध्यान से लड़ने को चला तब हमको नहीं बुलवाया सो उन्होंने उससे बड़ा जगडा किया उसने उनसे कहा मैंने तुम्हारे समान भला अब किया ही क्या है क्या एप्रेम की छोड़ी हुई दाख भी अभी इजर की सब फसल से अच्छी नहीं है तुम्हारे ही हाथों में पर्मेश्वर ने ओरेब और जेब नाम मिद्यान के हाकिमों को कर दिया तब तुम्हारे बराबर मैं कर ही क्या सका जब उसने यह बात कही तब उनका जी उसकी ओर से ठंडा हो गया तब गिदोन और उसके संग तीन सो पुरुष जो ठके मांदे थे तो भी खदेरते ही रहे यर्दन के तीर आकर पार हो गए तब उसने सुकोत के लोगों से कहा मेरे पीछे इन आने वालों को रोटिया दो क्योंकि वे ठके मांदे हैं और मैं मिद्यान के जेबह और सलमुन्ना नाम राजाओं का पीछा कर रहा हूं सुकोत के हाकिमों ने उत्तर दिया क्या जेबह और सलमुन्ना तेरे हाथ में पढ़ चुके हैं कि हम तेरी सेना को रोटी दे गिदोन ने कहा जब यहोवा जेबह और सलमुन्ना को मेरे हाथ में कर देगा तब मैं इस पात के कारण तु और वहां के लोगों से भी ऐसी ही बात कही और पनुवेल के लोगों ने सुकुत के लोगों कासा उत्तर दिया। उसने पनुवेल के लोगों से कहा जब मैं कुशल से लवटाऊंगा तब इस घुम्मट को ढ़ा दूंगा। जेबह और सलमुन्ना तो करकोर में थे और उनके साथ कोई 15,000 पुरुशों की सेना थी क्योंकि पुरुवियों की सारी सेना में से उतने ही रह गए थे और जो मारे गए थे वे 1,20,000 हतियार बंद थे। तब गिदोन ने नोबह और युगबाहा के पुरुव की ओर डेरों में रहने वालों के मार्ग से चड़ कर उस सेना को जो निडर पड़ी थी मार लिया। और जब जेबह और सलमुन्ना भागे तब और सारी सेना को भगा दिया। और योवाश का पुत्र गिदोन हेरेस नाम चड़ाई पर से लड़ाई से लवटा। और सुकोत के एक जवान पुरुष को पकड़ कर उससे पूछा और उसने सुकोत के 77 हाकिमों और वुद्ध लोगों के पते लिखवाए। तब वह सुकोत के मनुशों के पास जाकर कहने लगा जेबह और सलमुन्ना को देखो। जिनके विशे में तुमने यह कहकर मुझे चिड़ाया था कि क्या जेबह और सलमुन्ना अभी तेरे हाथ में हैं कि हम तेरे ठकेमान दे जनों को रूटी दे। तब उसने उस नगर के वुद्ध लोगों को पकड़ा और जंगल के कटिले और बिच्छु पेड लेकर सुकोत के पुरुशों को कुछ सिखाया और उसने पनुएल के गुम्मटों को धा दिया और उस नगर के मनुशों को घात किया। फिर उसने जेबह और सलमुन्ना से पूछा जो मनुश्य तुमने ताबोर पर घात किये थे वे कैसे थे। उन्हें ने उत्तर दिया जैसा तू वैसे ही वे भी थे। अर्थात एक एक करूप राजकुमार का सा था। उसने कहा वे तो मेरे भाई बरन मेरे सहोदर भाई थे यहवा के जिवन की शपत। यदि तुमने उनको जिवित छोड़ा होता तो मैं तुमको घात न करता। तब उसने अपने जेठे पुत्र यतेर से कहा उठकर इन्हें घात कर। परन्तु जवान ने अपनी तलवार नखीची क्योंकि वह उस समय तक लड़का ही था। इसलिए वह डर गया। तब जिवह और सल्मुन्ना ने कहा तु उठकर हम पर प्रहाय कर। क्योंकि जैसा पुरुष हो वैसा ही उसका पौरुष भी होगा। तब गिदोन ने उठकर जिवह और सल्मुन्ना को घात किया। और उनके उंटों के गलों के चंद्रहारों को ले लिया। तब इस्वाइल के पुरुषों ने गिदोन से कहा तू हमारे उपर प्रभूता कर। तू और तेरा पुत्र और पोता भी प्रभूता करे। क्योंकि तूने हमको मिध्यान के हाथ से छुड़ाया है। गिदोन ने उनसे कहा मैं तुम्हारे उपर प्रभूता न करूँगा और न मेरा पुत्र तुम्हारे उपर प्रभूता करेगा। यहोवा ही तुम पर प्रभूता करेगा। फिर गिदोन ने उनसे कहा मैं तुमसे कुछ मांगता हूँ। अर्थात तुम मुझको अपनी उसमें अपनी लूट में से निकाल कर बालिया डाल दी जो सोनी की बालिया उसने मांग ले उनका तौल 1700 शेकल हुआ और उनको छोड चंदरहार जुनके और बैंगनी रंग के वस्तर जो मिध्यानियों के राजा पहने थे और उनके उंटों के गलों की जंजीर उनका गिदोन एक एपोद बनवा कर अपने उप्रान नाम नगर में रखा और सब इसरायल वहां वेभीचारीनी की नाए उसके पीछे हो लिया और वहां गिदोन और उसके घराने के लिए फंदा ठेरा इस प्रकार मिध्यान इसरायलियों से दब गया और फिर सिर न उठाया और गिदोन क के जीवन भर अर्थात 40 वर्ष तक देश चैन से रहा योवाश का पुत्र यरूबाल तो जाकर अपने घर में रहने लगा और गिदोन के 70 बेटे उत्पन हुए क्योंकि उसके बहुत स्त्रिया थी और उसकी जो एक रखेली शक्केम में रहती थी उसके एक पुत्र हुआ ज और अभी इजरियों के उपरा नाम गाव में उसके पिता योवाश की कबर में उसको मिट्टी दी गई गिदोन के मरते ही इस्राइली फिर गए और वेभिचारिनी की नाई बाल देवताओं के पीछे हो लिये और बाल बरित को अपना देवता मान लिया और इस्राइलियों अपने परमिश्वर यहवा को जिसने उसको चारो ओर के सब शत्रों से छुड़ाया था स्मरन न रखा और न उन्होंने यरुबाल अर्थात गिदोन की सारी भलाई के अनुसार जो उसने इस्राइलियों के साथ की थी उसके घराने को प्रिती दिखाई झायूंट गुष्टल कालuw खाई जायूंट गुष्टल काल्धू के हाट गिदोन परुछोने गिदोने